हेलो एवरीवन, जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. आप सभी का स्वागत है Mission Competition के ऊपर में। सबसे पहले आप सभी को राधे राधे, जय श्री राम। सो, देखिए, एक वैकेंसी मैंने आपको याद होगा आज से लगभग छः से सात दिन पहले, अब बहुत से स्टूडेंट यहाँ पे आएंगे तो पहले ही सुन लीजिए, छः से सात दिन पहले इसका अपडेट हम दे दिए थे, ठीक है, अपडेट इसका हम दे दिए थे। अब फॉर्म कैसे कैसे फिल हो रहा है, क्या क्या हो रहा है, अगर बहुत लोगों का छूट गया था वो वीडियो तो आज वाला वीडियो में सब कुछ देख लीजिए। वैकेंसी ऑलरेडी आई हुई है, फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुका है, छः सात दिन पहले ही मैंने बता दिया था, ठीक है। तो ASO का ये पोस्ट है और किस विभाग के तरफ से है, किस एजेंसी की तरफ से रिक्रूटमेंट निकला है, सब कुछ डिटेल में बताएंगे। इसके अंदर में आपका Syllabus, एज, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, सब कुछ बताएंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपने ऑफिशियल पीडीएफ की ओर। बट बिफोर दैट आपको हम यहाँ पे एक चीज़ क्लियर देखिएगा, बिहार एसएससी के लिए अगर आप लोग सीजीएल थ्री यानी ASO की तैयारी कर रहे हैं या बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं या 70वीं BPSC की तैयारी कर रहे हैं, सभी के लिए प्रैक्टिस सेट ग्रुप हमारा अलग-अलग स्टार्ट हो चुका है। अगर आप लोग जुड़ना चाहते हैं, आप लोग nine seven zero eight three five double one nine four इस नंबर के ऊपर में व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, जानकारी ले लीजिए, ठीक है। आपको वहाँ पे सारी जानकारी दे दी जाएगी। दूसरी बात, 70वीं BPSC में जुड़ने के लिए आप लोग केवल 199 का वन टाइम पेमेंट आपको करना है और इसमें आप लोग जुड़ सकते हैं। इसी नंबर के ऊपर में आपको पेमेंट करना है, स्क्रीनशॉट इसी नंबर के ऊपर में व्हाट्सएप भेज देना है, आपको जोड़ लिया जाएगा। बिहार एसएससी के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है ग्रुप में जुड़ने का, वो लिंक पे क्लिक करके आप लोग जुड़ सकते हैं, ठीक है। बाकी की कोई जानकारी रहे आप इस नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज करके जानकारी ले लीजिएगा, मैसेज करिएगा, कॉल नहीं। चलिए आप वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों देखिए, हम लोग आ गए हैं यहाँ पे बिहार लेजिस्लेटिव काउंसिल सेक्रेटरिएट यानी बिहार, बिहार vidhanparishad सचिवालय के यहाँ पे ऑफिशियल, अ, वेबसाइट के ऊपर आ गए हैं। यहाँ पे देखिएगा ये कॉलम कैसे कैसे सब कुछ खुलेगा मैं बताऊंगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे आके क्लिक कर देना है। इस पे जब क्लिक करिएगा आपको यहाँ पे देखिए ऑप्शंस दिखेंगे, प्रशाखा, अ, सहायक प्रशाखा पदाधिकारी यानी assistant section officer, data entry operator और स्टेनोग्राफर, इन तीन पदों के लिए आप बहाली आई हुई है, आप इस पर कर सकते हैं। चलिए हम लोग को असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर पे करना है, इस पर हम लोग कर लिए क्लिक। इस पर जब आप क्लिक करिएगा, देखिए पहले जो इसका नाम था वो असिस्टेंट करके नाम था, ठीक है, है ना। अब इसका नाम चेंज करके सहायक प्रशाखा पदाधिकारी यानी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर कर दिया गया है, राइट। अब यहाँ पे जब आप रजिस्ट्रेशन में आ जाइएगा, आपको यहाँ पे कैंडिडेट नेम वगैरह सब कुछ अपना यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद कंफर्म करना है नेम को, फादर्स नेम वगैरह कंफर्म करना है, मदर नेम कंफर्म करना है। और कंपलसरी है, अगर आप बिहार के नागरिक हैं तो ही आपको यहाँ पे देखिए रिजर्वेशन का जो है आपको फ़ायदा मिलेगा, अन्यथा आप जो है सामान्य वर्ग में चले जाइएगा। अब किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं वो भी आपको भरना है, जेंडर अपना डाल दीजिएगा। और यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट जितना भी आपके पास सर्टिफिकेट है वो सब रेडी रखिएगा। क्या क्या सर्टिफिकेट लगेगा वो भी देख लीजिए।
ठीक है, तो देखिएगा आपको सर्टिफिकेट डालना होगा डोमिसाइल का। अगर आप बिहार राज्य के निवासी हैं तो आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे उसका डालना पड़ेगा। टाइपिंग और स्पीड जो है आपका हिंदी और अंग्रेजी में थर्टी थर्टी वर्ड पर मिनट का आपसे स्पीड मांग रहा है, तो वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा अगर आप हिंदी इंग्लिश दोनों चुन, चुनते हैं तो। उसका do you possess likely to possess on before the advertisement date all essential and educational technical qualification prescribed for the post applied for. यहाँ बोला जा रहा है कि भाई आपने जितना भी डिटेल्स दिया है उसका ध्यान रखिए कि आपके पास ऑलरेडी ये सब उपलब्ध रहे। ऐसा नहीं कि आप जो है एग्ज़ाम मतलब फॉर्म भर दीजिए और एग्ज़ाम नज़दीक आया तो फिर आप जो है करिएगा, ठीक है, तो वो चीज़ें नहीं करनी है, राइट। अब चलिए अब इसका ऑफिशियल पहले हम लोग नोटिस देख लेते हैं। तो Syllabus क्या रहेगा, ठीक है, Syllabus क्या होगा, उसके बाद एज क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, ये सब कुछ हम लोग एक बार देख लेते हैं। चलिए हम लोग वहाँ चलते हैं। अब देखिए हम लोग आ गए हैं ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर में। अब ऑफिशियल वेबसाइट में हम लोग देखते हैं, देखिए उम्र सीमा की बात कर लेते हैं एज की सबसे पहले। तो मिनिमम एज क्या बोल रहा है, सहायक प्रशाखा पदाधिकारी पद के लिए आपका एक एक दो हज़ार चौबीस यानी एक जनवरी दो हज़ार चौबीस जो है बेस ईयर माना गया है, उसके हिसाब से आपका मिनिमम एज जो है 21 साल कंप्लीट हो जाना चाहिए। डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी डीईओ के लिए जो है इसको भी बेस एक जनवरी ही माना गया, इसके टाइम इसके हिसाब से 18 साल आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। और आशुलिपिक पदों के लिए है ना, जो आपका आशुलिपिक पद रहता है उसके लिए आपका मिनिमम एज 21 ईयर्स मांगा गया। तो मिनिमम एज आपने देख लिया, मैक्सिमम एज हम सभी जान रहे हैं अधिकतम आयु क्या रहती है, तो सैंतीस वर्ष सभी पदों के लिए, ठीक है, जनरल मेल के लिए, और अनारक्षित जो महिला और पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष महिला सभी के लिए चालीस वर्ष, यानी बेसिकली फीमेल्स के लिए फोर्टी ईयर्स दिया गया है, तो महिलाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा छूट है, है ना। तथा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति एवं पुरुष एवं महिला सभी के लिए बयालीस वर्ष, ठीक है। आवेदक की अधिकतम उम्र दिनांक एक एक दो हज़ार चौबीस तक अधिकतम उम्र सीमा से कम आयु होनी चाहिए, यानी कि अगर आप मान के चलिए अगर आप फोर्टी ईयर्स के हैं और अगर आप एक जनवरी <coughs> सॉरी एक जनवरी से पहले तक इसको पॉजेस करते हैं, एक जनवरी तक मतलब आप अगर नहीं हुए तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए भाई, अब आपका एज का कैलकुलेशन कैसे होता है, तो मैट्रिक में जो आपका एज दिया रहता है ना उसी हिसाब से आपका निकलता है, ठीक है। चलिए परीक्षा की पद्धति क्या रहेगी, यहाँ पे ये पूछा बोला जा रहा है। तो देखिए परीक्षा की पद्धति सहायक प्रशाखा पदाधिकारी डाटा एंट्री ऑपरेटर पदों के लिए डायरेक्ट भर्ती होने वाली है, और सहायक प्रशाखा पदाधिकारी पदों पर सीधी भर्ती हेतु तीन चरणों में जांच परीक्षा आपसे ली जाएगी। पहला आपका जो होगा प्रारंभिक परीक्षा होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसका। तो यहाँ पे कॉपी पे पेन पेपर बेस्ड होगा यानी ओएमआर पे होगा। दूसरा हिंदी एवं अंग्रेजी टंकन आधारित यहाँ पे आपका होगा। तीसरा आपका जो यहाँ पे अगर हम बात कर लें मेंस का जो है वर्णात्मक होगा, यानी कि मेंस का जो एग्जाम होगा वो डिस्क्रिप्टिव होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव होगा, वर्णात्मक होगा ये।
क्लियर है? अब यहाँ पे हम Syllabus वगैरह भी देख लेते हैं। देखिएगा, सहायक प्रशाखा पदाधिकारी पदों के लिए सीधी भर्ती हेतु पचास अंकों की हिंदी में, पचास अंकों की अंग्रेजी में और कुल सौ अंकों की एक घंटे का M S office word processing computer आधारित जांच परीक्षा ली जाएगी। M S office word processing की जांच परीक्षा में अर्हतांक तीस प्रतिशत है जो अनिवार्य होगा, किंतु मेधा सूची के प्रयोजनार्थ इसका गणना नहीं किया जाएगा। टंकन जांच परीक्षा M S office word processing जांच परीक्षा में असफल घोषित अभ्यर्थी अगले चरण की जांच परीक्षा के योग्य नहीं माने जाएंगे। ठीक है, इतनी बातें क्लियर हो गई। ठीक है, अब मेधा सूची देखिए, हिंदी टंकन और मुख्य परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर आपका मेधा सूची तैयार होगा। ठीक है, और भर्ती प्रक्रिया के किसी भी चरण में असफल घोषित अभ्यर्थी अगले चरण की जांच परीक्षा के योग्य नहीं माने जाएंगे। तो बेसिक सी चीज़ है, है ना। अब यहाँ Syllabus की अगर हम लोग बात कर लें, ठीक है, Syllabus एक बार देख लीजिएगा, प्रारंभिक परीक्षा का Syllabus कैसा रहेगा। Syllabus इंपॉर्टेंट है प्रारंभिक परीक्षा का। तो प्रारंभिक परीक्षा में सभी प्रश्न जो है आपके वस्तुनिष्ठ बहुविकल्पीय होंगे। प्रत्येक प्रश्न हेतु उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से किसी एक का चयन करना होगा। प्रारंभिक परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी और कुल सौ प्रश्न इसमें पूछे जाएंगे। प्रारंभिक परीक्षा कुल चार सौ अंक की होगी, यानी कि एक क्वेश्चन सही करने में आपको चार नंबर दिया जाएगा और गलत करने पर एक नंबर काटा जाएगा, मतलब आपका नेगेटिव का जो रेशियो बनता है वन फोर्थ हो जाता है। ठीक है, तो उस हिसाब से नेगेटिव कम लीजिएगा। प्रारंभिक परीक्षा में भाषा का माध्यम हिंदी और अंग्रेजी होगा और किसी भी टाइम में अगर कुछ डिफरेंस होता है तो भाई अंग्रेजी को ही सर्वमान्य माना जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा में कौन कौन सा विषय रहेगा, तो सामान्य अध्ययन से प्रश्नों की संख्या होगी चालीस, यानी कि बात कर लें तो जीके और जीएस का जो आपका यहाँ पे संख्या होगा चालीस होगा। सामान्य विज्ञान और गणित से तीस प्रश्न आपसे यहाँ पूछे जाएंगे और मानसिक क्षमता यानी रीजनिंग और तार्किक विचार से तीस सवाल यहाँ से पूछे जाएंगे। ठीक है, तो कुल मिला के आपसे यहाँ पे सौ सवाल पूछा जाएगा, गुणे चार नंबर इज इक्वल टू चार सौ नंबर का ये आपका पेपर बन जाता है। तो बड़ा ही बेसिक सा यहाँ इसका Syllabus है जिसको आप लोग डेफिनेटली फुलफिल कर सकते हैं। तो इसको अगर आप लोग चाहें ज़रूर भरिएगा। देखिएगा अप्लाई डेट इसका कब से दिया गया था, तो अप्लाई डेट था देखिए बारह दिनांक बारह तीन से स्टार्ट हो गया है और परीक्षा शुल्क भी बारह से स्टार्ट हो जाएगा और दो अप्रैल तक आपके पास डेट है। तो आपके पास अभी दस दिन का मोटा मोटी समय है, डेफिनेटली इसको आप लोग भरिए। ठीक है, तो I hope आप लोगों को सारी जानकारी मिल गई होगी। और अगर आप लोग यहाँ पे सीटों की अगर आप लोग बात करेंगे तो सीटों की संख्या यहाँ पे देख लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखिएगा कुल पद जो सहायक शाखा पदाधिकारी के यहाँ पे चार पद हो जाते हैं। डाटा एंट्री ऑपरेटर के यहाँ पे कुल अगर हम बात कर लें, ठीक है, तो डाटा एंट्री ऑपरेटर के यहाँ पे टोटल पा, पाँच हो जाते हैं। ठीक है, अच्छा कुल संख्या यहाँ पे माफ़ करिएगा, यहाँ पे चार नहीं उन्नीस हो जाता है कुल संख्या सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के। यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर के पाँच हो जाते हैं और आशुलिपिक के जो है यहाँ पे टोटल दो हो जाते हैं। तो ओवरऑल मिला के जो है सीटों की संख्या कम है, लेकिन अगर आप लोग चाहें तो इसमें आपको केवल एक सीट ही चाहिए, फाइट ज़रूर कर सकते हैं। तो अगर आप लोग एलिजिबिलिटी धारण करते हैं तो डेफिनेटली इसको भरिए। दस दिन का समय और रह गया है तो इसको फटाफट से भर के ज़रूर कंप्लीट कर लीजिए। जय हिंद।